आपके पास Redmi 12 या 12 series का कोई और फोन है तो यहाँ पे आप fingerprint lock remove कैसे कर सकते हैं अपने फोन से तो fingerprint lock remove करने के लिए आप setting पे जाएंगे इस टैप से option आएगा scroll कर लेंगे और इसके बाद यहाँ पे password and security पे click कर लेंगे fingerprint के लिए आप यहाँ पे fingerprint unlock पे click करेंगे और जो भी आपका lock है वो enter करके next पे click कर देंगे इस टैप से option आएगा और इसके बाद यहाँ पे आपको यह जो fingerprint 1, fingerprint 2 ऐसे करके option आएगा तो बस आपको उसके सामने click करना है remove fingerprint पे click करके ok कर देना है fingerprint आपका remove हो चुका है इसी टैप से और भी fingerprint आएगे तो उसको भी आप बारी बारी से remove कर लेंगे और इसके बाद back कर लेंगे ठीक है और अब यहाँ पे जब आप finger लगाएंगे तो आपको finger काम नहीं करेंगे मंतब आप दूसरी तरीके से set कर सकते हैं आपको मैं दिखा द कर सकते हैं मिलते नेक्स वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार